गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, सभी का स्वागत है प्रोडक्ट ट्रेनिंग के क्लास में। आज डे थ्री हम में है और कल भी सेशन होगा। तो हम कुछ प्रोडक्ट के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अभी आज की सेशन में हम और कुछ और प्रोडक्ट के बारे में थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे, और जिसमें पहला प्रोडक्ट होगा वो है डीलिपो। डीलिपो बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोडक्ट है, खासकर अभी जो अपडेट हो चुका है, रिवाइज हुआ है डीलिपो में, कंपनी ने बहुत सारे इंग्रेडिएंट इसमें ऐड किया है, लेकिन ये स्लाइड जो है पुरानी स्लाइड्स है। लेकिन डीलिपो को यूज़ करने से पहले डीलिपो के बारे में थोड़ा सा जान जान लेना जरूरी है कि इसको कहाँ पे सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो ये मैंने पीडीएफ लिया है, डीलिपो का पूरा पीडीएफ है डीलिपो के बारे में और कुछ बीमारियों के बारे में जिसमें डीलिपो को हम रिकमेंड कर सकते हैं, तो उसका ये पीडीएफ है। तो इसको डिटेल्स में हम लोग डीलिपो के बारे में यहाँ पे जान सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। डीलिपो को जानने से पहले, है ना, डीलिपो को जानने से पहले हमें जानना होगा कि कोलेस्ट्रॉल क्या है, है ना। Cholesterol is a waxy fat. Cholesterol के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। कोलेस्ट्रॉल एक फैट है जो हमारे बॉडी बनाते हैं। सेवेंटी परसेंट, लगभग लगभग seventy to seventy five percent cholesterol हमारा लीवर खुद बनाता है, है ना। जैसे जितने भी जानवर होते हैं जो घास खाते हैं वो तेल नहीं खाते, फिर भी उनके शरीर में पूरा चर्बी रहता है, फैट रहता है। तो कौन बनाता है वो? वो बनाता है हमारा लीवर। तो यहाँ पे लिखा है मेंटेन, ये कोलेस्ट्रॉल किस लिए है? क्योंकि हम ये लीवर के आ, सेल्स को हेल्दी रखता है, ठीक है ना, हार्मोन बनाने में काम आता है, विटामिन डी को बनाता है और बाइल एसिड या कुछ और चीजें बनाता है कोलेस्ट्रॉल, ठीक है। फैट को डाइजेशन करने में जो बाइल एसिड बनाते हैं वो भी कोलेस्ट्रॉल का ही बनता है। सो, ये जरूरी है कोलेस्ट्रॉल। बट कोलेस्ट्रॉल के मुख्य सोर्स क्या है? डाइट है। और इम्पोर्टेंट क्या है? ये सेल मेम्ब्रेन में बायोसिंथेसिस, स्टेरॉइड हार्मोन्स बनाने जैसे कॉर्टिसोल, एस्ट्रोजन, एंड्रोजन, ये हार्मोन बनाने में भी कोलेस्ट्रॉल का बहुत बड़ा रोल होता है, है ना। एक मिनट, अभी मेरा साउंड कट जाएगा। Hello hello.
हो कि के हो?
गर्नु गराउनु न बिजन सरसँग बोलाएर त्यही अफिसमै
त्यहाँ चेकअप त्यहाँ चेकअप गर्नु लाउनु पऱ्यो त्यहाँ स्टेम सेल पनि बेच्नु पर्ला जस्तो छ त्यही माथि भिराइदिनु पर्छ क्या स्टेम सेल।
भेटाइदिनु, के हुन्छ।
अँ नि तपाईँको त्यस्तै यार दुई लाख पैसा त्यसै फसेर बसिरहेको छ यार।
ल ल हुन्छ।
त्यो गर्नु पऱ्यो अनि त्यो फर्टिलाइजर के छ त्यो गर्नु। अनि एउटा त्यो अस्तिको त्यो भाइको त्यो मैले तपाईँ किडनीको।
हुन्छ।
सो, रुकावट के थोड़ा खेद है, हाँ, थोड़ा सा कॉल आ गया था तो कॉल की वजह से डिस्कनेक्ट भी हुआ और फिर दोबारा दो कॉल आ गए। सो कॉल आने से थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है। तो अभी हम लोग कोलेस्ट्रॉल के बारे में जान रहे थे। डाइटरी फैट एंड कोलेस्ट्रॉल में क्या है, ब्लड में जो है कोलेस्ट्रॉल होता है और वो कोलेस्ट्रॉल जाके कहाँ जमता है, जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है वो हमारी जो शिराएं होती हैं, आर्टरीज होते हैं, एक्चुअली हार्ट के जो आर्टरीज होते हैं वहां पे जमने लगता है, जिसकी वजह से हार्ट में प्रॉब्लम होता है, प्रेशर हाई होता है, है ना। तो ये एलडीएल कोलेस्ट्रॉल होता है जो कि बैड कोलेस्ट्रॉल होता है, तो इसको भी खत्म करना बहुत जरूरी होता है।
तो इसके लिए भी थोड़ा सा एक मिनट, हाँ, कोलेस्ट्रॉल फॉर्मेशन जो बॉडी में होता है, नॉर्मली फॉर्मेशन तो होता ही है, लगभग लगभग लीवर हमारा कोलेस्ट्रॉल सभी बनाते हैं, लेकिन हम लोग एक्सेस कोलेस्ट्रॉल ले लेते हैं बाहर से, जैसे एनिमल फूड में कोलेस्ट्रॉल आता है, अंडे में कोलेस्ट्रॉल आता है, दूध में कोलेस्ट्रॉल आता है। तो एनिमल प्रोडक्ट में कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा लेने की वजह से हमारे बॉडी में गॉल स्टोन्स बनते हैं, है ना। तो कुछ और फॉर्मेशन भी होते हैं कोलेस्ट्रॉल के कारण। तो कोलेस्ट्रॉल फॉर्मेशन इस तरह से, जैसे यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया है, लीवर बनाते हैं कोलेस्ट्रॉल, और वो कहाँ का क्या कहाँ से आते हैं ज़्यादातर, ये ज़्यादातर हमारे कार्बोहाइड्रेट या फिर आ, दूध अंडा, सॉरी मीट मछली दूध अंडा, इस सारे चीज़ों से हमारे कोलेस्ट्रॉल मिलता है। We consume it from meat and dairy products, है ना। और हमारा लीवर भी कोलेस्ट्रॉल बनाता है, तो डबल कोलेस्ट्रॉल हो जाता है कभी कभी। तो इस तरह से भी कोलेस्ट्रॉल हाई होने की वजह से आ, काफी सारे चैलेंजेस आ जाते हैं, हेल्थ प्रॉब्लम आ जाता है। Raise cholesterol and health problem, फिर कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, जिसके जिससे चलते हेल्थ में इश्यूज आते हैं, बहुत सारे इश्यूज आते हैं। तो जैसे हम लोग लिपिड प्रोफाइल में के बारे में भी हम लोग पढ़ चुके हैं। कोलेस्ट्रॉल जो है दो सौ से नीचे होना चाहिए, है। यदि अब यदि जो है कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल है तो वो दो सौ से नीचे होगा टोटल कोलेस्ट्रॉल, और बॉर्डर लाइन में दो सौ से दो सौ चालीस तक बॉर्डर लाइन माना जाता है, और दो सौ चालीस के ऊपर ये जो हाई और रिस्क की रिस्की माना जाता है। उसी तरह से ट्राइग्लिसराइड जो कोलेस्ट्रॉल का ही एक अंश होता है, वो डेढ़ सौ के नीचे है तो अच्छा है, डेढ़ सौ डेढ़ सौ से दो सौ के बीच होगा तो बॉर्डर लाइन माना जाता है, और दो सौ के दो सौ से लेकर ऊपर सारे रिस्क फैक्टर में आते हैं। बहुत सारे लोगों का कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा होता है, ट्राइग्लिसराइड भी बढ़ा हुआ रहता है, तो उसको कम करना बहुत जरूरी होता है। तो एच डी एल जैसे साठ है तो अगर एच डी एल यानी गुड कोलेस्ट्रॉल वो भी साठ के आसपास में होनी चाहिए, उससे कम है तो ये बुरा है, उससे और पैंतीस के नीचे होगा तो ये बहुत रिस्क फैक्टर है, क्योंकि एच डी एल ही एल डी एल को बाहर निकलता है। गुड, गुड, बुरा कोलेस्ट्रॉल के ऊपर फाइट करने वाला ही गुड कोलेस्ट्रॉल होता है। तो एल डी एल जैसे लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन जिसको बोलते हैं, ये बुरा कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं, खराब कोलेस्ट्रॉल, ये साठ से एक सौ तीस के अंदर में होना चाहिए। कभी कभी ये बढ़ जाता है एक सौ तीस से एक सौ साठ के अंदर में ये बॉर्डर लाइन हो जाता है, तो अब थोड़ा सा सतर्क रहने की जरूरत होता है। उसके बाद एक सौ साठ से ऊपर होगा तो फिर ये ज़्यादा रिस्की माना जाता है। और रेशियो में अगर देखा जाए कोलेस्ट्रॉल का एच डी एल और एल डी एल दोनों सभी का रेशियो मिला जाए तो चार का अगर रेशियो होगा तो वो नॉर्मल होगा, पांच होगा तो बॉर्डर लाइन होगा, छह के ऊपर होगा तो वो रिस्की माना जाता है। तो what happens when there is excess cholesterol in blood, क्या होता है जब कोलेस्ट्रॉल ज्यादा हो जाता है? तो कोलेस्ट्रॉल ज्यादा होने के कारण, ज्यादा होने से हमारे नसों में ये जमने लगता है, प्लैक प्रोड्यूस करता है, प्लैक जिसको प्लैक बोलते हैं।
है ना। ये जो हॉल में दिखा है, नस, नशे का नशा जो होता है, नशा का जो अंदर का भाग में इस तरह से जमने लगता है, चर्बियां जमने लगता है, है ना। या बहुत सारे रीजंस बताए यहाँ पे, ओबेसिटी, कैफीन यानी ज्यादा कॉफी पीना, चाय कॉफी पीना भी कोलेस्ट्रॉल जमने में मदद करता है। स्मोकिंग सबसे डेंजर है कोलेस्ट्रॉल को जमाने में, वो हेल्प करता है। सैचुरेटेड फैट जो हम खाते हैं, जमने वाला फैट, उससे भी कोलेस्ट्रॉल में की धमनियों में जो है कोलेस्ट्रॉल जम जाता है। उसी तरह से लैक ऑफ एक्सरसाइज एक फैक्टर होता है, है ना। तो टाइप ऑफ कोलेस्ट्रॉल के बारे में बता दिया, बैड कोलेस्ट्रॉल, गुड कोलेस्ट्रॉल, ठीक। तो रेशियो भी हम लोग already primary prevention, secondary prevention, ये ज़्यादा डिटेल्स में है तो इसको हमको ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं, हम ऑलरेडी जान चुके हैं लिपिड प्रोफाइल के बारे में। और यहाँ पे कुछ दिया है चार्ट, है ना, किस तरह से का डाइट में कितना कोलेस्ट्रॉल होता है, कितना ऑयल होता है, ये दिखाया गया है यहाँ पे। ये भी है यहाँ पे saturated fat, trans fat, unsaturated fat, हम लोग ऑलरेडी जो है वो फैट में हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग डायरेक्टली आते हैं जो डीलिपो के अंदर जो ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट है, ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट एक इंग्रेडिएंट है, एक एंटीऑक्सीडेंट है जो डीलिपो के अंदर में है, ठीक है। तो ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट यानी कि द्राक्षा, ये आयुर्वेदा में कहा जाता है कि excellent source of pro anthocyanins, pro anthocyanins एक एंटीऑक्सीडेंट है जो ग्रेपसीड के अंदर में पाया जाने वाला एक एंटीऑक्सीडेंट, which inhibit the potent antioxidant property and responsible for its cardio protective benefit, यानी कि ये हार्ट को बचाने में सबसे यूजफुल एंटीऑक्सीडेंट माना जाता है प्रो एंथोसायनिन, जो कि ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट में होता है, यानी ग्रेपसीड के अंदर में होता है, जहां से इसको एक्सट्रैक्ट करके हमारे डीलिपो में डाला गया है, जो कार्डियो प्रोटेक्टिव है, माने हार्ट को प्रोटेक्ट करता है, है ना। तो grapeseed extract is a folk traditional remedy for condition related to heart and blood vessels. Blood vessels का जो क्लोटिंग होता है या फिर उसका हार्डनेस होता है, एरिथ्रोक्लोरोसिस जिसको बोलते हैं, है ना, atherosclerosis, hardening of the arteries, जो प्लेक के जमने से उसका नशा जो है वो हार्ड हो जाता है ना, तो उसको बोलते हैं एथेरोस्क्लेरोसिस, जिसके कारण हाई ब्लड प्रेशर होता है, हाई कोलेस्ट्रॉल, पुअर सर्कुलेशन होता है, सर्कुलेशन ठीक से नहीं हो पाता, डायबिटीज में कॉम्प्लिकेशन आ जाता है, डायबिटीज का कॉम्प्लिकेशन बढ़ जाता है, रिलेट करता है उसमें nerve system, eye damage, vision problem, ये सारे जो होता है मस्कुलर डिजेनरेशन, ये सारी चीजों में जो है ये आ, जो ये ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट है वहां पे प्रिवेंट करता है, इसको होने से बचाता है, स्वेलिंग होने से बचाता है, कैंसर से, से प्रिवेंट करता है, नसों के कैंसर जो होते हैं, वुंड हीलिंग में भी मदद करता है, घाव भरने में मदद करता है ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट। एक बहुत ही बेहतरीन जो है प्रो एंथोसायनिन ये एंटीऑक्सीडेंट है। सो, ये इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी भी होता है, एंटीवायरल भी होता है, एंटी माइक्रोबियल, एंटीऑक्सीडेंट, सभी तरह के गुण इसमें पाए जाते हैं जो लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन यानी एलडीएल को रिड्यूस करता है और हार्ट को प्रोटेक्ट करता है। Reduction of heart disease, cancer, digestive system को भी ठीक रखेगा और रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर को भी ठीक रखेगा। ये है ग्रेप सीड। ग्रेप सीड माने जो काले वाला अंगूर होता है ना, उसका दाना, वहां से निकाला गया एंटीऑक्सीडेंट प्रो एंथोसियानिन। ठीक है, तो ये इस तरह से काम करता है ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट। और उसके बाद प्रो एंथोसियानिन के बारे में भी यहाँ पे डिटेल्स में दिया है। कार्डियोवास्कुलर डिसीज जितने भी होते हैं उसमें ये मदद करता है। ठीक है, हाई कोलेस्ट्रॉल को में बेनिफिट करता है। यहाँ पे देखते हैं हम लोग benefit of grapeseed extract. Grapeseed extract क्या क्या बेनिफिट देता है हमें इस डी में जो पाए जाते हैं उससे हमें क्या क्या बेनिफिट मिलता है, चलिए देखते हैं। Protect heart tissue and cardiovascular system. सबसे पहले तो यह हमारे हार्ट को बचाएगा और कार्डियोवास्कुलर जो सिस्टम है यानी हार्ट वाला जो सर्कुलेटरी सिस्टम है उसको प्रोटेक्ट करेगा, बचाएगा, उसको बीमार होने नहीं देगा, उसमें प्लेक की फॉर्मेशन को प्रिवेंट करेगा। Defend against the damaging effect of diabetes. Diabetes से होने वाले जितने भी डैमेजेस हैं, शुगर कंट्रोल ना होने की वजह से जो शरीर में डैमेजेस होते हैं उससे ये बचाएगा, उसको डिफेंड करेगा। Prevent bacterial and viral infection, जितने भी वायरल बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो लंग्स के थ्रू, सांस के थ्रू शरीर में जाता है, उसमें भी ये प्रोटेक्ट करेगा, प्रिवेंट करेगा। Decrease the increase of various tumours, जितने भी शरीर में ट्यूमर्स बनते हैं, अक्सर ट्यूमर्स बनते रहते हैं क्योंकि हमारे बॉडी में टॉक्सिन जमा होते रहते हैं, तो ये ट्यूमर के बनने को भी रोकता है, डिक्रीज करता है। Protect against the damaging effect of UV rays. UV rays यानी कि सन से आने वाले जो यूवी रेज हैं उससे भी हमारे स्किन को बचाता है ये ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट, है ना। Mitigate ageing effect, ageing effect यानी कि जो जल्दी बुढ़ापन जो आने वाला है चेहरे पर या फिर हमारे बॉडी पर, उसको भी ये प्रिवेंट करता है, है ना। स्किन को, स्किन के कोलेजन को ये और स्किन के इलास्टिसिटी को बढ़ाए रखता है। रिड्यूस इन्फ्लामेशन यानी दर्द को, सूजन को कम करता है grapeseed extract. Improve cholesterol level, cholesterol level को मेंटेन करता है। इंक्रीज फैट मेटाबॉलिज्म यानी कि फैट मेटाबॉलिज्म, फैट को पचाने का, फैट को मेटाबोलाइज करके एनर्जी में कन्वर्ट करने का, तो ये भी इसमें भी इसको भी बढ़ाता है। मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने से क्या होता है, वेट लॉस में मदद करता है। तो वेट लॉस में अगर हम डीलिपो के साथ, क्योंकि डीलिपो के अंदर ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट है, तो इसके साथ अगर हम हेल्दी स्लिम को देते हैं ना, तो वेट लॉस में काफी अच्छा रिजल्ट आता है। Prevent dental sorry prevent dental cavity, dental cavity माने दांतों के जो कैविटी होते हैं ना, आ, जो इसका क्या बोलते हैं, क्या जो पकड़ने वाला जो मजबूत रहता है इसका, जो दांत को जड़, दांतों की जड़ को है ना, तो उसको भी ये इसमें जो दांतों का सड़ना, कैविटी सड़ना, सॉरी दांतों का सड़ना जो है ना उसको भी ये प्रिवेंट करता है। प्रोटेक्ट न्यूरॉन्स, न्यूरॉन्स यानी हमारे जो नर्वस सिस्टम है, जो न्यूरो जो सिस्टम में जो नसें हैं उसको भी वहां पे भी न्यूरॉन यानी ब्रेन की नसें जो होते हैं ना, न्यूरॉन्स ब्रेन की सेल, उसको भी प्रोटेक्ट करता है। तो ये माइग्रेन में भी बहुत अच्छा काम देता है। ट्रीट हाइपरटेंशन यानी हाई ब्लड प्रेशर को ये ट्रीट करता है। उसके बाद नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है वो है मैंगोस्टीन एक्सट्रैक्ट। दो ही तो मेन इंग्रेडिएंट इसमें, ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट और मैंगोस्टीन एक्सट्रैक्ट। मैंगोस्टीन एक्सट्रैक्ट में एक एंटीऑक्सीडेंट है जिसका नाम है जांथोन्स, है जांथोन्स। अब जांथोन्स क्या करता है थोड़ा सा हम आगे आ, की स्लाइड्स में देखेंगे, ठीक है। तो देखिए mangosteen the antioxidant super food, ये एक ऑस्ट्रेलियन फ्रूट है जो आपको खाने को मिलेगा। फाइव स्टार के होटल में जब ब्रेकफास्ट करेंगे तो आपको वहां पे मैंगोस्टीन फ्रूट मिलता है। Mangosteen a type of fruit that comes from the tropical evergreen tree originate in South East Asia. South East Asia कहाँ पे पड़ता है? साउथ ईस्ट, जैसे भारत के नीचे वाले हिस्से या मलेशिया या सिंगापुर, ये जो जितने भी नीचे वाले हिस्सा है साउथ ईस्ट में, वहां पे ये पाए जाते हैं। खासकर ऑस्ट्रेलिया में ज्यादा पाए जाते हैं। इट्स मलेशिया में, सॉरी मलेशिया में पाए जाते हैं ज्यादा। Even been called a super food, ये सुपर फूड है क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट रहते हैं। जांतोस एक ऐस, एक ऐसा एंटीऑक्सीडेंट है, स्पेशल न्यूट्रिएंट्स है जो मैंगोस्टीन के अंदर में पाए जाते हैं। मैंगोस्टीन एक रिच न्यूट्रिएंट एंड एंटीऑक्सीडेंट का सोर्स है। सो, ये रिस्क वेरियस डिसीज में ये प्रिवेंट करता है, बहुत सारे डिसीजेस में ये प्रिवेंट करता है। इसमें दो टाइप, दो तरह के जांथोस होते हैं इस फ्रूट के अंदर में, एक होता है अल्फा मैंगोस्टीन और एक होता है गामा मैंगोस्टीन। अल्फा और गामा दोनों तरह के मैंगोस्टीन में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। तो जैंथोस के बेनिफिट क्या क्या है नीचे में देखेंगे हम लोग बेनिफिट इसका, ठीक है। ये फ्री रेडिकल्स को तो आ, मारता ही है, जैसे यहाँ ऊपर में लिखा हुआ है कि ये आर्थराइटिस के को भी प्रिवेंट करता है, इफेक्टिव प्रिवेंट करता है। ये आर्थराइटिस में, कैंसर में, ऑस्टियोपोरोसिस में, हाई ब्लड प्रेशर में, एथेरोस्क्लेरोसिस में, किडनी स्टोन में जांथोस बहुत अच्छा काम करता है। ग्लूकोमा है, जैसे आंखों का बीमारी होती है ग्लूकोमा, कैटरेक्ट, अल्जाइमर, अल्जाइमर जो भूलने की बीमारी होती है, है ना, न्यूरोलॉजिया, ये सभी में प्रिवे को प्रिवेंट करता है। और साथ ही साथ ये ट्रीट भी करता है, effective treat in depression, depression में बढ़िया ट्रीट करता है। एजिंग प्रिवेंट करना और ट्रीट करना अलग बात है। प्रिवेंट करना माने रोगों से बचाना, ट्रीट करना माने उस बीमारी को ठीक करना। एजिंग, ओबेसिटी में, ओबेसिटी जैसे मैंने बताया था, स्किन डिसीज में, एलर्जी, अल्सर में, डायरिया में, फीवर में, पेन में आपको ये ट्रीट करने की क्षमता रखता है।
तो मैंगोस्टीन के कुछ बेनिफिट्स हम यहाँ पे देखेंगे, है ना। मैंगोस्टीन किस किस में पोटेंशियल बेनिफिट करता है? स्लो एजिंग, सबसे पहले तो हमारे एजिंग प्रोसेस को स्लो डाउन करेगा, जल्दी बूढ़ा होने नहीं देगा। Fight bacterial infection, bacterial infection जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो सांस के थ्रू शरीर में प्रवेश करता है, उस इन्फेक्शन से ये फाइट करेगा। प्रिवेंट अल्जाइमर्स, अल्जाइमर्स यानी जो भूलने की बीमारी, न्यूरोलॉजिकल जो प्रॉब्लम होता है ना, न्यूरॉन सेल्स को एक्टिवेट करता है, तो भूलने की बीमारी को भी ये प्रिवेंट करता है। Increase symptoms of Parkinson, Parkinson एक ऐसी बीमारी है जिसमें हाथ कांपता है, ऐसे थर ऐसे करके कांपता है, ये पार्किंसन है, उसको बोलते हैं पार्किंसन। ये न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है, है ना, तो उसको भी प्रिवेंट करता है, ये प्रोटेक्ट करता, इंप्रूव करता है, उसमें उसमें इंप्रूव करेगा। तो पार्किंसन वाली बीमारी में डीलीपो हम दे सकते हैं। Helps with anxiety and depression, depression और एंजाइटी में भी मदद करता है ये, उसको कम करने में। हेल्प रिड्यूस एलर्जी सिस्टम, जितने भी एलर्जी के सिम्टॉम्स होते हैं वो सारे सिम्टॉम्स को रिड्यूस करने में मदद करेगा। गम हेल्थ यानी कि हमारे ये जो गम है मसूड़े, उसको हेल्थ को बनाए रखेगा, जिससे दांत सड़ने नहीं देगा। आई हेल्थ, आंखों के लिए भी अच्छा है ये। रिड्यूस माइग्रेन, माइग्रेन के लिए डीलीपो बहुत अच्छा प्रोडक्ट है क्योंकि इसमें जांथोस है ना, मैंगोस्टीन है, तो माइग्रेन के बीमारी को डिलीपो, डिटॉक्सीवान, इस तरह से हम लोग अगर देते हैं, सर दर्द में डिलीपो बहुत अच्छा काम करता है माइग्रेन में। हील स्किन रैशेस, स्किन के जो, जो रैशेस होते हैं, रेडनेस होते हैं, उसमें खरोच होते हैं, उसको हील करने में मदद करेगा। ब्लड प्रेशर को कम करेगा, एनर्जी देगा शरीर में। इन्फ्लामेशन यानी जो सूजन है, जो दर्द है, उसको कम करेगा, है ना। रिड्यूस पेन, पेन को कम करेगा। तो माइग्रेन में डिलीपो बहुत अच्छा है। और भी बेनिफिट्स है इसमें। रिड्यूस ट्यूमर फॉर्मेशन को रोकेगा, ये ट्यूमर बनने नहीं देगा। नर्व्स पेन है जो है, नर्व्स पेन, उसमें डिलीपो काफी हद तक हेल्पफुल रहता है। बुखार को कम करेगा, कोलेस्ट्रॉल को कम करेगा, blood cells, red blood cells को ग्रोथ करेगा, उसको बढ़ाएगा, है ना। रगत खून बनाने, जिसके खून की कमी है उसको भी हम डीलिपो दे सकते हैं, वहां पे भी ये मदद करेगा खून बनाने में। हीलिंग ऑफ स्टोमक, स्टोमक में जो हीलिंग है, अल्सर्स है, उसको हील करने में, बाउल अल्सर्स जो भी है या आंतों में जो अल्सर्स हैं, पेट में जो अल्सर्स हैं, उसको हील करने में डिलीपो काफी मदद करता है। वायरस इन्फेक्शन के, के साथ लड़ता है क्योंकि इसमें एंटीवायरल प्रॉपर्टी है। बोन मास यानी हड्डियों का जो सख्त वो टाइटपन होता है ना, मजबूती होता है, उसमें भी ये सपोर्ट करेगा। इम्यून को रिस्पॉन्स इंप्रूव करेगा, इम्यून रिस्पॉन्स को इम्प्रूव करेगा, हार्ट को प्रोटेक्ट करेगा, कैटरेक्ट्स के फॉर्मेशन को कम करेगा। इरिटेबल बॉल्स जो होता है ना, आंतों की जो बीमारी होती है, इरिटेबल बॉल सिंड्रोम आईबीएस, उसको रिड्यूस करने में मदद करेगा। हेल्प फंगस और पैरासाइट्स के जितने भी इन्फेक्शंस होते हैं उसमें सब उसको फाइट करने में है मदद करेगा। वास्कुलर हेल्थ, हमारे नसों के जो हेल्थ है उसमें ये सपोर्ट करेगा। सो, कितना सारा बेनिफिट है इसका, है ना। So many of benefits of mangosteen listed above deal with supporting heart disease. सबसे ज्यादा ये हार्ट डिसीज को ही प्रिवेंट करेगा, जिसको जिसमें कोलेस्ट्रॉल को लेवलिंग करना होता है, लोअर करना होता है, ब्लड प्रेशर को कम करना होता है, इन्फ्लामेशन को कम करना होता है, दर्द को कम करना होता है, वैस्कुलर हेल्थ को मेंटेन करना, बनाए रखने के लिए ये डिलिपो सबसे मैंगोस्टीन जो है, ये जांथोस जिसके अंदर में है, ये आ, मदद करेगा। रिसेंट रिसर्च बताता है कि मैंगोस्टीन फ्रूट और उसका जूस जो है ये disease, cancer disease, diabetes, heart disease, Alzheimer disease और बाकी सारे कितने भी क्रोनिक डिसीज होते हैं उनमें भी ये आ, उसको भी प्रिवेंट करने में मदद करता है। तो ऑरेंज डिलीपो का बेनिफिट क्या क्या बता रहे हैं यहाँ पे एन इन टोटल में, ये एंटी डिसलिपिडीमिया है। डिसलिपिडीमिया माने लिपिड प्रोफाइल को, जो कि कोलेस्ट्रॉल जिसके अंदर में आते हैं, ट्राइग्लिसराइड कोलेस्ट्रॉल है ना, H D L, L D L सभी जो आते हैं, वो इसके अगेंस्ट में काम करता है, उसको बढ़ने ही नहीं देगा, उसको प्रिवेंट करेगा, ठीक है। अगर बढ़ा हुआ है तो उसको भी कम करेगा। एंटी फंगल यानी फंगल इन्फेक्शंस जितने भी होते हैं उसमें फंगल के कारण ही जो है कैंसर ज्यादा होता है, तो उसको भी प्रिवेंट करता है। तो एंटी इसमें क्या लिखा है, seborrhoeic prevent skin disease, skin disease में मदद करेगा, उसको प्रिवेंट करेगा। Anti ageing, antioxidant, anti viral है, है ये। तो जहां जहां एंटीऑक्सीडेंट की जरूरत है वहां पर ये एंटी एथेरोस्क्लेरोसिक यानी जो नसों की जो सख्तपन है उसको लचीलापन में लेके आएगा, ये लचीला बनाए रखेगा, नसों को हार्ड होने नहीं देगा। कार्डियो प्रोटेक्टिव यानी हार्ट को प्रोटेक्ट करेगा। So one capsule daily twice before food as directed by physician, यानी uh, दिन में दो बार इसको हम ले सकते हैं अपने हार्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, हार्ट को प्रिवेंट करने के लिए, है, क्योंकि हार्ट हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, जिससे क्या होता है, आ, हम जिंदा हैं। हार्ट चलता है तभी हम जिंदा हैं, हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन होता है और सारे सेल्स को एनर्जी मिलता है, तो ये ब्लड के थ्रू होता है, ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू होता है। तो हार्ट एक मोटर है, उसको बचाए रखना बहुत जरूरी है। ये हर सेकंड धड़कता रहता है, तो अगर ये रुक जाए तो दुनिया, हमारा जीवन ही रुक जाता है। तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए डीलिपो का सेवन करना बहुत जरूरी है। हम कम से कम एटलीस्ट साल में एक बार जरूर डीलिपो खाएं और हमारे कोलेस्ट्रॉल लेवल को, स्पेशली जो थर्टी प्लस है, तीस साल से ऊपर के जितने भी हैं, अभी तो बाईस तेईस साल में भी हार्ट अटैक हो रहा है, तो उसको भी अभी प्रिवेंट करने के लिए हमें कम से कम साल में एक बार जरूर डीलिपो का सेवन करना है, ताकि हमारा हार्ट, हमारे नशे स्वस्थ रहें और हम जिंदा रहें। ये था हमारा Delipo और इससे रिलेटेड कुछ बेनिफिट्स। नहीं, अभी का जो Delipo है उसमें लैक्टोबैसिलस यानी डाइजेशन में यूज होने वाले जो ये है बैक्टीरिया है, हेल्दी बैक्टीरिया जो कोलोन के बैक्टीरिया होते हैं उसको भी ऐड किया गया है जो हमारे फूड फाइबर में है। तो हमें डेली पर खाने से भी वही मिल जाते हैं, फाइबर भी मिल जाएगा और आपका डाइजेशन भी इंप्रूव होगा, अच्छा होगा, डाइजेशन के लिए भी हेल्पफुल है, क्योंकि ये तो अल्सर के लिए हेल्पफुल है ही है। तो अल्सर के पेशेंट को हम Delipo देंगे तो वहाँ पे बैक्टीरिया भी है प्लस एंटीऑक्सीडेंट है जो अल्सर के घाव को भरने में मदद करता है। तो अल्सर के लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनाया है अभी Delipo, ठीक है। सिर्फ हार्ट के लिए नहीं बल्कि स्टोमक अल्सर, बाउल अल्सर के लिए भी, आंतों के अल्सर के लिए भी ये हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। तो ये था हमारा Delipo। अभी हम नेक्स्ट में जाते हैं। अभी नेक्स्ट जो है वो है एंडिंग हो गया। अभी हम दूसरा स्लाइड्स में जाएंगे, इसको स्टॉप करना पड़ेगा, फिर दोबारा से दूसरा स्लाइड्स को हम लोग एक मिनट, कहाँ गया स्लाइड, हाँ। तो अभी हम नेक्स्ट स्लाइड में जाएंगे, वो है हमारा एक सुपर फूड है जिसका नाम है स्पाइरुलिना। स्पाइरुलिना। तो अभी हम स्पाइरुलिना के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। Spirulina as per WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के गाइडलाइंस के अनुसार spirulina is an interesting food. एक मिनट, कॉल आया।
सो, हम लोग बात कर रहे थे स्पाइरुलिना के बारे में। स्पाइरुलिना हु के डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक spirulina is interesting food in rich in iron and protein. Spirulina में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है, इसका जो लैब टेस्ट हुआ तो उसमें पाया गया सबसे ज्यादा आयरन होता है। आयरन यानी कि जो ब्लड फॉर्मेशन में, खून को बनाने में मदद करेगा, है ना, हीमोग्लोबिन को बढ़ाएगा। तो इसको जो है जिसका हीमोग्लोबिन कम है ना, तो उसको हम लोग स्पाइरुलिना के साथ व्हीट ग्रास देंगे तो आयरन का कंटेंट बढ़ जाता है, जल्दी फट रिजल्ट अच्छा आएगा उसका। सो प्रोटीन है जो हमारे शरीर में जितने भी बॉडी बिल्डिंग प्रोसेस है, मैकेनिज्म है, या फिर अमाइनो एसिड जो काम करता है बॉडी में, वो उसमें मदद करेगा। तो ये बेस्ट फूड माना जाता है डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक। तो स्पाइरुलिना हर कोई खा सकता है, ऐसा नहीं कि कोई बीमारी लोग ही खाएं, इसको कोई भी खा सकता है, ठीक। तो आगे हम बढ़ेंगे स्पाइरुलिना, इसका स्ट्रक्चर है, सेफ्टी, कल्टीवेशन। इसको ये कहाँ मिलता है सबसे पहले बता दूं, ये स्पाइरुलिना बोल के एक जो प्लांट होता है ना, ये समुद्र के अंदर पाया जाता है, ये बाहर नहीं होता है, ये समुद्र के अंदर में पाया जाने वाला एक ग्रीन ग्रास है। न्यूट्रिशनल बेनिफिट में अगर देखेंगे यहाँ पे vitamin B complex, beta carotene, vitamin E, spirulina high protein होता है जिसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, मिनरल्स होते हैं, क्लोरोफिल होता है। क्लोरोफिल तो जनरली ग्रीन ग्रास में होता ही है। High amount of protein, essential amino acid, जितने भी अमाइनो एसिड है वो मिलेगा। एसेंशियल अमाइनो एसिड के बारे में बताया था मैंने। एसेंशियल फैटी एसिड यानी कि जो ओमेगा थ्री फैटी एसिड है, ईपीए डीएचए, वो भी इसमें मिलता है। विटामिन एंड मिनरल्स, सभी तरह के न्यूट्रिएंट्स बेनिफिट जो है वो स्पाइरुलिना के अंदर में पाया जाता है। न्यूट्रिशनल कंपैरिजन देखें तो spirulina has 2300% more iron than spinach. पालक में जितना आयरन पाया जाता है उससे 2300 गुना इसमें पाया जाता है, तेईस सौ percent, twenty three hundred percent. Spirulina has three hundred, three thousand nine hundred percent more beta carotene than carrot. Carrot में जितना विटामिन ए होता है यानी बीटा कैरोटीन होता है, उससे ज्यादा मिलेगा स्पाइरुलिना के अंदर में। यानी गाजर खाने से अच्छा स्पाइरुलिना खाओ, हाँ, साग खाने से अच्छा स्पाइरुलिना खाओ।
Spirulina has 300% more calcium than whole milk. एक दूध में जितना कैल्शियम होता है उससे 300 गुना कैल्शियम मिलेगा, 300% ज्यादा मिलेगा कैल्शियम स्पिरुलिना में। Spirulina has 375% more protein than tofu. Tofu जो खाते हैं प्रोटीन के लिए, खासकर खाया जाता है टोफू, जो दूध का बना होता है ना, दूध के छाग का बना होता है टोफू, तो उससे ज्यादा उसमें उसमें जितना प्रोटीन होता है उससे 375% प्रोटीन ज्यादा मिलता है स्पिरुलिना में। यानी इससे बहुत ही अच्छा सुपर फूड है। एक अगर हम स्पिरुलिना खाते हैं तो इसमें हमको स्पिनैक भी मिल जाता है, आयरन भी मिल जाता है, कैरोट, बीटा कैरोटीन भी मिल जाता है, कैल्शियम भी मिल जाता है, प्रोटीन भी मिल जाता है। तो इसीलिए इसको सुपर फूड बना गया है। सुपर फूड यानी कि जो लोग स्पेस क्राफ्ट में जाते हैं वो लोग स्पिरुलिना लेके जाते हैं ताकि उनको सभी तरह के बेनिफिट्स जो विटामिन मिनरल्स हैं, एंटीऑक्स-, एंटीऑक्सीडेंट है, वो सारे गुण जो है इसके थ्रू उनको मिल जाता है, जिससे उनका पोषण हो जाता है। तो स्पिरुलिना एक सुपर फूड है। क्लोरोफिल इसमें बेस्ट है, तो जो क्लोरोफिल जो है हमारे शरीर में जो घाव भरने के काम आता है क्लोरोफिल। इसके अंदर में फाइटोन्यूट्रिएंट भी है। विटामिन रिच इन फॉलोइंग, जैसे बीटा कैरोटीन है ना, विटामिन ए जिसको बोलते हैं, vitamin B one, B two, B six, vitamin E, vitamin K, ये सभी तरह के विटामिन इसमें पाए जाते हैं। तो इसके अंदर में ऐसे मिनरल्स की बात करें तो इसमें बहुत सारे मिनरल्स भी पाए जाते हैं। सिर्फ super spirulina super food rich in vegan protein, vegan protein यानी वेज प्रोटीन जो है वो स्पिरुलिना के अंदर में आ, सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। ठीक है, एंटी कैंसर इफेक्ट है इसमें, कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग इफेक्ट है, या कार्डियो प्रोटेक्टिव भी है, माने हार्ट को भी बचाता है ये, क्योंकि इससे कोलेस्ट्रॉल भी आ, कम होता है। तो डीलिपो के साथ अगर हम इसको देते हैं तो, तो और ज़्यादा इफेक्टिव होता है। एंटी कैंसर इफेक्टिव है, इम्प्रूव कॉग्निटिव फंक्शन, हमारे जितने भी आ, ये ब्रेन फंक्शंस होते हैं उसको ये बढ़ाता है। तो अल्ज अल्काइंजर है ना, अल्काइंजर अल्काइंजर फूड है ये पावरफुल। तो इसमें क्या होता है, आ, जो अल्कलाइनिटी अल्कलाइनिटी है बॉडी की वो बढ़ जाती है। एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट है इसके अंदर में, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। हम यहाँ पे देखेंगे अभी बेनिफिट्स क्या क्या है स्पिरुलिना के। बूस्ट इम्यून सिस्टम, अभी हमारे ऊपर में कोट भी है, तो कोट है क्या, powerful quotes for about spirulina. Spirulina के बारे में आ, कुछ कोट्स कुछ डॉक्टर ने, साइंटिस्ट ने यहाँ पे दिया है। ग्राम फॉर ग्राम्स, देखिए ग्राम फॉर ग्राम माने चने से भी ज्यादा प्रोटीन इसके, चने जैसा ही, चने में जितना प्रोटीन आता है उससे उस चने के बराबर है ये, चने के बराबर, चने खाना और स्पिरुलिना खाना प्रोटीन के नजरिए से बराबर है। Spirulina could be the most nutritious and well rounded food on the planet which stores almost indefinitely.
ये देखिए ग्राम पर ग्राम्स माने चना खाना और स्पाइरुलिना खाना एक ऐसा न्यूट्रिशियस प्लांट है स्पाइरुलिना इस धरती के ऊपर जो सभी तरह के गुण हमें देगा। और डेविड वाफ भी लिखते हैं कि spirulina yields 200 times more protein per acre than beef. देखिए बीफ माने जो गाय का मीट होता है, बीफ जिसको बोलते हैं ना, बैल का मीट, तो बीफ में जितना प्रोटीन होता है एक मीट में, बीफ का माने एक मीट का टारगेट रखें, मीट में जितना प्रोटीन होता है उससे ज्यादा हंड्रेड टाइम्स प्रोटीन होता है स्पाइरुलिना के अंदर में, ये डेविड वॉल्फ बताते हैं। यानी कि प्रोटीन के लिए हमें क्या खाना चाहिए, स्पाइरुलिना। तो बेनिफिट क्या है, बूस्ट इम्यून सिस्टम को बूस्ट करेगा, डाइजेशन को इंप्रूव करेगा, फैटिग यानी थकान को दूर करेगा, इंडोरेंस बिल्ड करेगा, हमारे बॉडी के जो सिस्टम है उसको बिल्डअप करेगा, नेचुरल डिटॉक्सिफायर यानी बॉडी को क्लीन करेगा, ये साफ भी करेगा, एनर्जी लेवल को बढ़ाएगा, भूख को कंट्रोल करेगा, कार्डियोवास्कुलर फंक्शन यानी हार्ट डिसीज यानी हार्ट फंक्शनिंग को बढ़ाएगा, मेंटेन रखेगा, हेल्दी रखेगा, लीवर और किडनी दोनों को सपोर्ट भी करता है। लेकिन किडनी वाले डिसीज जो ऑलरेडी जिसका यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है ऑलरेडी, है ना, जिसका यूरिया क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ है, तो उसको हम लोग ये नहीं देते हैं। प्रिवेंशन के लिए खा सकते हैं बट ट्रीटमेंट के लिए किडनी में इसको नहीं देते हैं। बस एक ही इसको वहाँ पे हमें बाइकआउट करना पड़ता है। रिड्यूस इन्फ्लामेशन को कम करेगा, सूजन को कम करेगा, जो एलर्जी से सफर कर रहे हैं उसमें भी बेनिफिट करेगा, वेट लॉस में भी थोड़ा सा इंकरेज करता है, ये मदद करता है, बॉडी के टॉक्सिन्स को ये निकालेगा, लीवर को प्यूरिफाई करेगा, मेंटल अलर्टनेस को बढ़ाएगा, दिमाग की बत्ती जलाएगा, ब्लड कोलेस्ट्रॉल को लोअर करेगा, ट्राइग्लिसराइड को भी ये एक्सेस ट्राइग्लिसराइड जो होता है बढ़ा हुआ है लिपिड उसको भी कम करेगा, इन्फेक्शन से लड़ेगा, वायरल इन्फेक्शन से। इसके बाद रेडिएशन से जो सिकनेस होता है उसमें भी ये ट्रीट करता है, ब्लड सेल्स को बढ़ाने में मदद करेगा, आरबीसी को बढ़ाने में, हीमोग्लोबिन को बढ़ाने में मदद करेगा, ब्लड शुगर में भी ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ब्लड शुगर वाले को भी दे सकते हैं हम लोग, क्योंकि प्रोटीन डाइट जो है ब्लड शुगर को चाहिए होता है, एनर्जी उसका डाउन रहता है। नर्वस सिस्टम को स्ट्रेंथ करेगा, ताकत देगा, इम्यून सिस्टम को स्ट्रेंथ करेगा। उसके बाद हम लीड और मरकरी जो बॉडी में टॉक्सिक मटेरियल होते हैं उसको रिमूव करने में भी मदद करेगा, यानी कि डिटॉक्स करेगा। हीलिंग ऑफ वुंड यानी घाव भरने में भी हमें मदद करेगा।
ठीक है, तो ये था हमारा स्पाइरुलिना के बेनिफिट्स। तो ये एक सुपर फूड है जिसको हम आ, कोई भी जिसको प्रॉब्लम नहीं है वो भी खा सकते हैं, जिसको प्रॉब्लम है वो भी खा सकते हैं। बहुत सारे बेनिफिट हैं। तो स्पिरुलिना खाना बहुत ही अच्छा है। स्पिरुलिना का हिस्ट्री हम थोड़ा सा देखेंगे तो क्या बोलते हैं, spirulina micro single cells single cell algae that has the appearance when seen under the microscope. Spirulina को माइक्रोस्कोप पे देखा गया, ये सिंगल सेल होता है, है? उसके अंदर में बहुत सारे सुपर फूड तो है ही है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या लिखा है, spirulina provides a full spectrum vitamin minerals micronutrient medicine qualities that in medicine के अंदर में मेडिसिन भी होता है। तो क्लासिफिकेशन सुपर फूड के अंदर में क्लासिफाइड किया गया है। तो evolution life on a planet on the first organism to be created was algae. The food has been on earth for an estimated 3.5 billion years. Uh, yeah, responsible for consistent amount of the oxygen being released into the atmosphere so that living organisms could evolve. Basically, the blue green uh, algae have been natural abilities to accumulate a wide variety of nutrients, uh, although they are unique photosynthesis. Uh, बताया जाता है कि हमारे पृथ्वी में जो पहला जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म बना था <coughs> है ना, करोड़ों साल पहले, मनुष्य आने से पहले, जीव आने से पहले जो पहला जीव था वो था एल्गेक। एल्गेक तो एल्गेक क्या खाकर जिंदा रहता था, वही ये प्लांट जो स्पाइरुलिना है, ठीक है ना। और ये एल्गेक जो है वो समुद्र के अंदर में पाया गया था, वहीं से ये डेवलप हुआ। सेफ्टी एंड कल्टीवेशन से क्या बताता है, सेफ्टी की US food and drug administration भी इसको कैटेगराइज करता है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, सेफ्टी है, ये कोई भी खा सकता है। Many toxicological studies have proven spirulina safety. Spirulina now belongs to the substance that are listed by the US Food and Drug Administration under the category generally recognized as safe GRAS. Spirulina is relatively easy to cultivate but flourish only in alkaline lakes. Lakes, lake क्या होता है? झील। जिस झील का पानी स्वच्छ होता है वहां पर ही इसको कल्टीवेट किया जाता है, क्योंकि इसका पीएच लेवल जो है वो नॉर्मल रहता है। हाई पीएच, इसमें पीएच अच्छा रहता है, जिसके कारण बॉडी में जो पीएच वैल्यू है वो मेंटेन रहता है। लार्ज आउटडोर पॉन्ड्स है ना, बड़ा बड़ा पॉन्ड्स, बड़ा बड़ा पोखरी, तालाब, उसके अंदर में इसको कल्टीवेट किया जाता है। There are only few areas world wide that have the ideal sunny element the production of the alga, including Greece, Nigeria.
Ceres, Japan, India, United States, Spain. Currently spirulina is mostly commonly found in health food stores and is sold mainly as a dietary supplement in the form of health drinks और टैबलेट। अभी जो है स्पिरुलिना को सारे विश्व में ही एक डाइटरी सप्लीमेंट के थ्रू एक अच्छा फूड के रूप में इसको बेचा जाता है, मार्केट किया जाता है। क्यों? क्योंकि इसको सारे लोग जो है इसको अच्छा फूड मानते हैं। तो ये है इसका हिस्ट्री और इसका कल्टीवेशन कैसे होता है। ये पानी के अंदर में, तालाब में या बड़े बड़े लेक जिसका पानी स्वच्छ है वहां पे इसको कल्टीवेट किया जाता है, यहाँ पे वहां पे उगाया जाता है, वहां पे खेती किया जाता है इसको। ठीक है, ये था हमारा स्पाइरुलिना। तो आज का सेशन हम लोग इतना ही रखेंगे, टाइम हो गया आठ आठ बजकर पांच मिनट हो चुका है। तो नेक्स्ट टाइम हम लोग कल जो का सेशन जो रहेगा वो जूस के ऊपर रहेगा, है ना। Seven wonder juice, aloe vera juice, aloe vera gold juice, dye juice, kid juice के बारे में हम लोग कल जूसेस के बारे में बारी बारी से हम लोग आ, कल का सेशन देखेंगे। So thank you, thank you very much. आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे जूस का सेशन में, क्योंकि जूस का भी मुझे पीडीएफ मिला है, तो ये पीडीएफ जो है मैंने डाउनलोड किया है वेबसाइट से, तो आप लोगों को मैं भेज दूंगा ये पीडीएफ। आप लोग उस पीडीएफ के थ्रू थोड़ा सा और नॉलेज बढ़ा सकते हैं। Thank you.